बच्चों, आज आप लोगों के लिए बहुत ही शानदार टॉपिक लेकर उपस्थित हैं, नदी घाटी परियोजनाएँ और संबंधित राज्य। इसमें आपके भारत के जितनी भी महत्वपूर्ण परियोजनाएँ हैं वो सारे मैंने शामिल किए हैं, तो क्लास को अंत तक देखिएगा, बहुत महत्वपूर्ण है। आज आपका पहली परियोजना है जो बहुत ज़्यादा आयोग के द्वारा पूछी जाती है, वो है नाथपा झाकरी परियोजना। ये परियोजना सतलज नदी पर है और हिमाचल प्रदेश में है। दूसरी जो परियोजना है वो है आपका पोंग बांध परियोजना और ये परियोजना आपका व्यास नदी पर है और ये स्टेट है हिमाचल प्रदेश। तीसरी परियोजना और साथ ही चौथी और पांचवी परियोजना भी इसके एक साथ है जो कि मोस्ट इम्पॉर्टेंट है, दुलहस्ती परियोजना, सलाल परियोजना और बगलिहार परियोजना। ये बहुत ही ज़्यादा आयोग के द्वारा पूछा जाता है और ये तीनों परियोजनाएँ चेनाब नदी पर है और जम्मू कश्मीर राज्य में स्थित है। नेक्स्ट जो परियोजना है जो बहुत ही ज़्यादा आयोग के द्वारा पूछा जाता है वो है आपका तुलबुल परियोजना और ये परियोजना आपके जम्मू कश्मीर राज्य में है और ये आपका झेलम नदी पर है। ये भी बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है बच्चों, याद रखेंगे। नेक्स्ट परियोजना आपका उरी परियोजना है। उरी परियोजना भी आपका झेलम नदी पर ही है और ये जम्मू कश्मीर राज्य में है। चमेरा परियोजना ये आपका रावी नदी पर है और ये भी आपके हिमाचल प्रदेश में है। नेक्स्ट है आपका थीन बांध परियोजना या इसी को रणजीत सागर परियोजना भी कहते हैं और ये परियोजना है रावी नदी पर, हिमाचल प्रदेश और पंजाब की संयुक्त परियोजना है ये। नेक्स्ट आपका भाखड़ा नांगल परियोजना जो मोस्टली सभी को याद रहता है, ये सतलज नदी पर है और ये भी आपके पंजाब और हिमाचल प्रदेश का संयुक्त परियोजना है। और ये जानते हैं इसके बांध के पीछे एक बहुत ही बड़ा सागर भी है या झील है जिसे गोविंद सागर झील कहते हैं। टिहरी बांध परियोजना ये आपकी भागीरथी नदी पर है बच्चों, याद रखेंगे। कोनार बांध परियोजना कोनार नदी पर है, याद रखेंगे। कोनार बांध भी कोनार नदी पर है और कोनार आपका झारखंड में है। तैनो बांध या तैनो घाट परियोजना और पंचेत बांध परियोजना, ये दोनों देखिए आयोग का पूछा हुआ है। ये आपके आया था आर ओ आर ओ में। तेनो घाट और पंचेत बांध परियोजना कौन सी नदी पे है, तो ये दामोदर नदी पर है। और तिलैया और मैथान भी आया था, कूट में आया था ये सारा, तो याद रखेंगे। तिनैया और मतलब तिलैया और मैथान बांध भी आपके झारखंड में ही है, लेकिन नदी यहाँ पे बराकर नदी है और ये दामोदर की सहायक नदी है। सरदार सरोवर बांध परियोजना, महेश्वर बांध परियोजना, ओंकारेश्वर बांध परियोजना, नर्मदा सागर बांध परियोजना, ये सारी परियोजनाएँ नर्मदा नदी पर है बच्चों, याद रखेंगे, मोस्ट इम्पॉर्टेंट है। हीराकुंड बांध परियोजना तो आप सभी को पता ही है, ये महानदी पर है और भारत का सबसे बड़ा बांध है।
निजाम सागर जो आपका बांध परियोजना है ये मंजरा नदी पर है, जो कि गोदावरी की सहायक नदी है। नागार्जुन सागर बांध परियोजना कृष्णा नदी पर है बच्चों, याद रखेंगे आंध्र प्रदेश सीमा। कृष्णा राज बांध परियोजना और अलमट्टी बांध परियोजना बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। अलमट्टी बांध परियोजना कौन सी नदी पर है? तो कावेरी नदी पर है ये। उकाई बांध परियोजना ये आपके ताप्ती नदी गुजरात राज्य में है और इस परियोजना से महाराष्ट्र को भी लाभ मिलता है। काकरापार परियोजना ये आपके ताप्ती नदी पर है और ये भी आपका गुजरात में है। इडुक्की बांध परियोजना ये पेरियार नदी पर है और ये केरल राज्य में है। शरावती परियोजना ये आपके शरावती नदी पर है और ये कर्नाटक राज्य में है। सबरीगिरी परियोजना ये आपके पंपा नदी पर है और ये भी केरल राज्य में है। नेक्स्ट है आपका पल्ली वासल परियोजना, ये मंदिरा पुझा नदी पर है और ये है आपका केरल राज्य में। पोचमपाद परियोजना ये भी याद रखेंगे बच्चों, पोचमपाद कहाँ पे है? तो ये गोदावरी नदी पर है और ये तेलंगाना राज्य पे है। पापनासम परियोजना ये ताम्रपर्णी नदी पर है और ये तमिलनाडु राज्य में है। श्री शैलम परियोजना कृष्णा नदी पर है और ये तेलंगाना और आंध्र प्रदेश की सीमा पर स्थित है, ये भी आयोग का पूछा हुआ है। कुंडा परियोजना कुंडा नदी तमिलनाडु पर है और रामगुंडम परियोजना ये गोदावरी नदी और तेलंगाना राज्य में है। बाली मेला परियोजना ये सिलेरू नदी उड़ीसा में है। तो आप देख सकते हैं आज के क्लास में आपका लगभग 40 परियोजनाओं को मैंने कवर किया हुआ है और जो आयोग के द्वारा पूछे गए हैं विभिन्न एग्ज़ाम में और बार बार पूछे गए हैं, आगे भी इन्हीं परियोजनाओं से क्वेश्चन आएंगे बच्चों। इसके बाहर मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी परियोजना आयोग के द्वारा पूछा जाएगा, तो इसको बार बार रिवीजन कर लीजिएगा। आपको यहाँ से अगर क्वेश्चन बनता है तो निश्चित ही सही होगा। आर ओ आर ओ और बी डी ओ, साथ ही lower P C S, P C S सारे एग्जाम्स आने वाले हैं, तो सबके लिए तैयारी ज़बरदस्त कीजिए। कैसा लगा टॉपिक कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। फिर हम लोग नेक्स्ट डे मिलेंगे ऐसे ही शानदार टॉपिक के साथ। Thank you.